Hello friends, welcome back to my channel. So friends, आज का वीडियो जिन्हें हिस्ट्री या पढ़ना या जानना पसंद है उनके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज का टॉपिक ही बहुत मज़ेदार है। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे टीपू सुल्तान जी के बारे में और उनके महल के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जान लेते हैं कि ये टीपू सुल्तान है कौन। तो फ्रेंड्स, ये बात तो आपको पता ही है कि टीपू सुल्तान को मैसूर का राजा कहा जाता है, यानी Tiger of MYSORE के नाम से भी टीपू सुल्तान जाने जाते हैं। तो फ्रेंड्स, टीपू सुल्तान का जन्म 20 नवंबर 1750 को देवनाहल्ली बैंगलोर में हुआ था। इनका पूरा नाम सुल्तान फ़तेह अली खान साहब था। ये नाम उनके पिता के द्वारा रखा गया था। इनकी माता का नाम फातिमा फ़खरुन निशा और पिता हैदर अली जी थे, जो मैसूर साम्राज्य के एक सैनिक थे। लेकिन अपनी ताकत के बल पर वे 1761 यानी 1761 में मैसूर के वे शासक बने अपनी ताकत के बल पर। टीपू सुल्तान एक वीर योद्धा थे, जिनकी समझ, दिमागी सूझबूझ और बहादुरी ने कई बार अंग्रेजों के घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया था। अपनी वीरता के कारण ही वे शेरे मैसूर के नाम से भी प्रसिद्ध हुए। टीपू सुल्तान एक पराक्रमी योद्धा थे। तो चलिए फ्रेंड्स, अब बात करते हैं टीपू सुल्तान के पैलेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, श्रीरंगपट्टनम के अंदर टीपू के दो पैलेस थे। दरिया दौलत पैलेस को समर पैलेस के रूप में ओकेजनली यूज किया जाता था तथा दूसरा Lal Mahal palace. Lal Mahal palace Srirangapatna fort के अंदर मौजूद है। Lal Mahal palace सुल्तान का मेन पैलेस हुआ करता था। इसी Lal Mahal palace में एक तख्त रखा हुआ था जो सोने और हीरे जवाहरातों से जरा हुआ था। ऐसा कहा जाता है कि टीपू हजरत टीपू सुल्तान इस तख्त पर कभी नहीं बैठे, क्योंकि उनका कहना था कि जब वे अंग्रेज़ों को यहाँ से हटा देंगे तभी वे इस तख्त पर बैठेंगे। लेकिन अंग्रेज़ों ने इस तख्त को सुल्तान की शहादत के बाद टुकड़े करके अपने साथ इंग्लैंड ले गए। इस पैलेस के पीछे कावेरी नदी बहती है और इससे वॉकेबल डिस्टेंस पर ही टीपू सुल्तान का Gumbaz है, जिसकी विस्तृत चर्चा हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस महल को लाल पैलेस क्यों कहा जाता है, इसके पीछे भी बहुत सारी कहानियाँ हैं।
कहा जाता है कि इस पैलेस के नाम, इस पैलेस का नाम उनकी माता फातिमा फ़खरुन्निसा के नाम पर रखा गया है। तो फ्रेंड्स, इस महल की एक ख़ास बात यह है कि इस महल के नीचे से अंडरग्राउंड वाटर कैनाल सिस्टम बनाया गया था, ताकि महल को पूरी तरह से ठंडा रखा जा सके और कभी भी पानी की कोई कमी ना हो। टीपू का यह महल रंगनाथ स्वामी मंदिर के पास श्रीरंगपट्टनम में स्थित है। इसे 1971 ईस्वी में बनाया गया था, जिसका उपयोग टीपू गर्मियों में ठहरने के लिए किया करते थे। फ्रेंड्स, अंग्रेज़ों ने भी इस महल को बहुत सुंदर बताया है। इसके अंदर दो तल थे, जिसके आगे के एंट्रेंस पर चार बड़े शेरों को रखा जाता था हजरत टीपू सुल्तान के दौर में। टीपू को शेर बहुत ज़्यादा पसंद थे, क्योंकि उनका ऐसा मानना था कि ज़िंदगी जितनी है उसे शेर की तरह जीना चाहिए। तो इस महल में 100 फुट बाई 60 फीट का दीवाने आम बनाया हुआ था। इस दीवाने आम में आम जनता अपनी फरियाद ला सकते थे। वैसा एक बड़ा सा हॉल बनाया गया था। इसके ऊपर में जनाना क्वार्टर थे और इसी महल में एक बहुत ही बड़ी लाइब्रेरी थी, जिसमें दुनिया भर से नायाब किस्म की किताबें लाकर यहाँ रखी गई थी। इस महल में एक इबादत गाह भी थी। सुल्तान जब भी श्रीरंग में हो, श्रीरंगम में होते तो वो अपना ज़्यादा से ज़्यादा वक्त इसी महल के लाइब्रेरी में व्यतीत करते थे। सुल्तान की शहादत के बाद अंग्रेज़ों ने उनकी सारी किताबों को इंग्लैंड भेज दिया। कहा जाता है कि इस महल से एक गुप्त रास्ता था जो शकलेश्वर में टीपू के एक दूसरे महल की ओर जाता है। तो फ्रेंड्स, कर्नल वेलेस्की ने श्रीरंगपट्टनम में घेराबंदी के बाद Lal Mahal palace को नष्ट कर दिया और अब वहाँ सिर्फ और सिर्फ खंडहर ही बचे हुए हैं। तो फ्रेंड्स, टीपू सुल्तान की हत्या के बाद उनकी किसी अपने ने ही गद्दी के लालच में अंग्रेज़ों से जा मिले और मिलकर महल को ध्वस्त करने का षड्यंत्र रचा, जिसमें उस ध्वंसकारी विनाश में टीपू के पाँच बच्चे और उनकी बेगम की भी मृत्यु हो गई। बाद में अंग्रेज़ों ने उसे भी मार डाला जिसने ये षड्यंत्र रचा था, क्योंकि अंग्रेज़ों का ऐसा मानना था कि जब ये अपने का नहीं हुआ तो हमारा क्या होगा। तो फ्रेंड्स, Lal Mahal palace अगर आपको घूमने जाना है तो वहाँ का समय है नौ बजे से संध्या के साढ़े पाँच बजे तक ही आप वहाँ जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि वीडियो में भी आप देख सकते हैं, साढ़े पाँच बजते के साथ ही वहाँ मेन गेट पर ताला लगा दिया जाता है और आप फिर बाहर से ही Lal Mahal palace को आप देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, Lal Mahal palace से संबंधित कोई भी जानकारी अगर आप भी शेयर करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे like, comment, share and subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।